हेलो फ्रेंड्स और वल्कम तो मैं डिप चैनल सिवेल डिजाइन गाइस इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आएं बहुत ही सांदार और खास प्लान जो कि गाइस आपका बाइस फिट वाई पचास फिट का है यह बेस्ट फेसिंग है और इसे थ्री बेस्ट के फॉल फैस कीजिए ऐसे ही लेटिस्ट और अच्छे से प्लांस देखने के लिए तो यह जो है आपका रैप बनाया गया है तो मैं इंट्री यहां से करते हैं अपने बेस्ट साइड के रोड पर ठीक है तो यहां पर रैंप से इंट्री करते हैं पांच फिट का जो मैंगेट मिलता है आ इंट्री करते हैं उसका और 12 फिट वाई 12 फिट चैंज जो है साइज है इस वेड्रूम का इसको गैस्ट वेड्रूम यूज कर सकते हैं यहां पर एक विंडू दिया गया है प्र इंट्री के लिए आंगे पढ़ने पर आपको जो है यहां पर ड्रोइंग को मिलता है यहां पर यह आपको बात्रूम दिया गया है तो इसका जो बात्रूम है वह 7 Watts नौए चार इंच और इस में गया है यह है जिसका साइज यह तीन फिट वही चार फिट तो इसका जो गेत है तो वोटीस का वाथृ में दिए गया है इसको आधिचा पासिंग अरिया यूज़ कर सकते हैं इसमें बासिंग अगरा लगा सकते हैं तो आगे जाने पर यह आपका लैट रा शेप्रेट तो इसका साइज है चाराफ है चारफेट और इसका का वेंटिलेशन के लिए आपको वोटीस में दिया गया है वोटीस का मतलब होता गईद सूपन तु एश का यह और इसका स्टेर केस में भी विंडो दिया गया है तो आगे जाने पर आपको एक स्टेर केस मिलता है जिसका साइज है यहां से अपवर्ड है और यहां से डाउन है तो यह कि लोग बाइज डारेक्शन में यहां से स्टार्ट करेंगे चड़ना और क्लोग वाइज भूमते हुए आप फ़स्ट फ्लोर पर पहुंच जाएंगे यह भी आपके बास्तु के अपवर्डिंग नॉर्थ तू सौथ चड़ा गया है ठीक है तो इसका जो्ट लेंडर और यहां पर आपको इतना चार फिट जगे मिलता है आंगे जाने के लिए एंट्री तो यहां से एंट्री करते हैं और अपने डाइनिंग अरिया में पहुझा आते हैं यहां पर आपना डाइनिंग सेट अप कर सकते हैं डाइनिंग टेबल सेट अप कर सकते हैं इसके वेंटिलेशन के लिए यहां पर ए option मिल जाएगा एक प्रीचर का बाकी इस तरह से सिंग और स्टोप का भी यहां पर वेंटिलेशन के लिए तीन फट का बेंडू दिया गया है आपके में आँगे जाने पर यह ओटियस का साइज मिलता है तीन फुट चार इंच पर दो फिट नौ इंच ओके और इसी से आपको जो है बेड्रू में भी तीन फट का बेंडू मिलता रहा है प्रोपर बेंडिलेशन के लिए यहां पर आप इसका डोर चला लगा सकते हैं जिससे कि आप डोर जो बिद बेंडू वाली डोर लगा सकते हैं जिससे कि आपकी डाइन गरिया में भी वेंटिलेशन होता रहे हैं आप आँगे जाने पर आपको एक बेड्रू मिलता है जिसका साइज है तैस विट चेंज वही क्या रहे विट और इसमें इस तरह से सेट अप कर सकत हैं यहां पर वैड्रूम n you master bedroom इसको बन सकते हो साइज है जो है आपका 10-80 15 10 साइज हो का 10 is सकमें पर तो इस तरह पर बैड साथ करते हैं अभदे लाद बीड़ सेट आप करके इदर अपना बार्डरों करो नहीं है ठीटे इस तरह से आपका जो है बैट सेट अप हो जाएगा और यहां पर जो है आपका वो दिया गया है तो यहां पर यूट टेमपल है वो आपका इसांग कोड में दिया गया है जिसका साइज आपका 3.9 इंच भाई 4.8 इंच है जो की काफी अच्छा है साइज और इस तरह से यह डाइनिंग गयरा एरिया दिया गया है और इसकी आउटर वाल्स जितनी है वो आपकी 9 इंच है और इंटरनल लियार्श पार्टीशन वाल है वो चारेच्छी है तो गईस आई होप यह प्लान आपको अच्छा लगा होगा और गईस यह वाली जो बाल है यह क्ल और जो बेस्ट में साइज है वो 22 फिट है तो उसके अकॉर्डिंग यह नौर्थ में इसका कोना निखल गया है तो उसके अकॉर्डिंग ही यह डिजाइन किया गया है यह प्लान आपको कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताना एक लाइक भी करना और चैनल पर फर्स्ट सब्सक्राइब करना इसी लेटिस्ट वीडियो देखने के लिए अगर आपको अपना प्लान वेल्टिंग डिजाइन करवाना है तो आप हमें कॉंटेक्ट कर सकते कॉंटेट डेटेल डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा चलिए नेक्स्ट वीडियों तब तक लिए जाए है झाल